हेलो फ्रेंड्स माइनेम इस एहमद एन वेलकम हीर तो माइ योट्यूब चैनल प्रिपेशन सेंटर आज की वीडियो में आपको नाइन क्लास का कंप्यूटर साइंस का गेस्ट पेपर पर वाइड करूंगा इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है और हर कुप देखने के बाद आप उसको अच्छी तरह से याद कर सकें इस वीडियो को एंड तक देखिए और स्किपना कीजिए अगर आप स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है कौन से अनिंपॉर्टेंट है लेस को इसके अनिंपॉर्टेंट टॉपिक से नहीं से अनिंपॉर्टेंट है तायप्स अफ कंप्यूटर सूपर और माइक्रों कंप्यूटर यूजिए ओफ दर एजुकेशन स्टीमुलेशन बैक बेसिक्स जावा लिस्प और लेंग्विज ट्रांसलेटर में आपको बताते च इसके स्टूडेंस के लिए पेरिंग स्कीम है I think so second, third और six chapter में से long question आना है अगर मैं गलत नहीं हूँ अगर आपने पेरिंग स्कीम आपको अगर चाहिए तो मेरे चैनल पर available है आप आर्ट सब्जेक्स के जो पेरिंग स्कीम है नान क्लास की उस वीडियो में मैंने कंप्यूटर साइंस की पेरिंग स्कीम बताई हुई है आप वहां से जाकर एक दफार जरूर नोट कर लें इस के बाए चैप्टर नमबर 2 के जो इंपोर्टेंट क्वेस्टन हे यहाँ पर üzी युईएस बी चिपू और पर प्रेल्ट पोर्स के रिट्रिर एस अगर्से की टो हर्बार चैप्टर नोबर 3 की वोर्ड का लाउन कक्वेस्टन बहुत जादा के related questions हैं बहुत चाथ important हैं मैं computer science का long questions specific long questions है top 10 long questions मैं वह भी upload करने की कोशिश करूँगा उसके बाद chapter number 4 में RAM ROM memory unit formatting data organization floppy इसके related आपको questions पूछे जाते हैं पूछे जाते हैं पूछे नबर जो chapter number 5 में जो important questions हैं आप यहां पर देख सकते हैं different types of data number of system introductions important questions हैं आप इनको नोट कर लें और जो exercise related questions हैं आप उनको भी आँसे नोट कर लें question number 6 to question number 18 important questions हैं आप इनको exercise से भी लाजमी तोर पर एक दफा याद करें exercise के questions को उसके बाद end or gate operation के related chapter number 6 में से जो important questions हैं यहां पर दिये गए हैं और exercise में question number one two three four five six and seven one two seven question exercise से आप लाजमी तोर पर करें chapter number seven में type of operating system फिर उसके बाद यह जो important questions हैं यहां पर दिये गए हैं आप इसको वीडियो को पॉस्ट करकर आप इनको questions को लोग नोट कर लें प्र उसके बाद चैप्टर no.7 में 156 और 13 chapters के important questions हैं उसके बाद चैप्टर no.8 में फोल्डर फाइल एक्स्टेंशन आइकन स्टार्ट बर्टन और माउस शॉर्टकर से हेल्प वायर्सिस और एंटिवायर्सिस के रिलेटिट questions हैं आप इनको नोट कर लें और जो एक्सराइस में रिलेटिट क्वेस्टन हैं फिफ्ट और एट इंपॉर्टन क्वेस्टन हैं अमीद करता हम वीडियो अच्छी लगी होगे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें चैनल पर नहें तो करनली चैनल को ला आफीज